Gulab jamun बहुत सारी चीज़ों से बनाया जाता है, जैसे मिल्क, मावा, पनीर, सूजी, लेकिन milk powder से जो gulab jamun बनते हैं ना, उसकी टेस्ट सबसे ज़्यादा बढ़िया होती है। इस diwali में इस gulab jamun recipe को ज़रूर ट्राई करें, सबको बहुत पसंद आएगी। सबसे पहले पैन में हम डाल देंगे वन टीस्पून घी, फिर यहाँ पे हम ऐड करेंगे one fourth cup milk. Milk की जगह आप पानी भी यूज़ कर सकते हैं। साथ में हम डाल देंगे एक कप milk powder और ये 250 ग्राम है। इसमें से बहुत सारी gulab jamun आप बना सकते हैं और इसकी टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़िया है। तो बस इसे हम डाल देंगे। डालने के बाद फ्लेम को बिल्कुल लो रखेंगे और इसे हम लगातार चलाते जाएंगे और इसकी एक डो बना लेंगे। Milk powder से जो gulab jamun बनते हैं ना, सच में इसका टेस्ट बहुत बढ़िया होती है और जो gulab jamun बनते हैं वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनते हैं, जिसकी वजह से gulab jamun आपकी बहुत अच्छी होती है। तो बस ये एक डो की शेप लिया है, मैं इसे निकाल लूँगी। पे हम इसमें ऐड करेंगे वन टीस्पून मैदा, हाफ टी स्पून बेकिंग सोडा। अगर आपके पास बेकिंग सोडा नहीं है तो आप स्किप करें। बेकिंग सोडा डालने से ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाती है और बहुत अच्छे से फूलते हैं। बेकिंग सोडा अगर आपके पास नहीं है तो इसे आप अच्छे से गूंदें और गूंदने के बाद थोड़ा सा रेस्ट करने के लिए रख दें। तो यहाँ पे देखिए इसे हमने अच्छे से गूंद ली है। इसे हम साइड में रखेंगे और हम चटनी बनाएंगे। Gulab jamun के लिए चटनी बनाएंगे। इसके लिए एक कप चीनी लेना है, साथ में हम लेंगे दो कप पानी। जितना आप चीनी यूज़ करें उसके डबल पानी यूज़ करें। फिर फ्लेम को हाई करेंगे और चीनी को अच्छे से मेल्ट होने देंगे। यहाँ पे हम तीन इलायची डाल देंगे फ्लेवर के लिए, साथ में थोड़ा सा ज़फ़रान फूड कलर, इसमें कलर बढ़िया आएगी चटनी की। अगर आपके पास ज़फ़रान है तो आप ऐड करें, वरना इसे स्किप करें। तो इसे आपको बस इसी तरीके से चीनी को अच्छे से मेल्ट होने देना है और चटनी में अच्छे से उबाल आने देना है। चटनी को गाढ़ा नहीं बनानी है, बस नॉर्मल सी पतली सी चटनी बनानी है। जैसे चीनी मेल्ट हो जाएगी, यहाँ पे पाँच मिनट इसको हमने हाई फ्लेम में कुक कर ली है। अब इसे हम साइड में रखेंगे। Gulab jamun की जो बॉल्स है वो हम फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे हाथों में हमने हल्का सा ऑयल लगा ली है ताकि बॉल बिल्कुल स्मूथ बने और बिल्कुल हाथों में चिपके नहीं। तो इसी तरीके से आपको लेना है और gulab jamun की बॉल्स बनानी है। बॉल्स जो है वो छोटा या बड़ा आपने मन के पसंद अनुसार आप gulab jamun की शेप दे सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं gulab jamun की जो बॉल्स है उसमें बिल्कुल भी क्रैच नहीं है। अगर जो बॉल्स है ना उसमें क्रैच आती है, इसका मतलब आपको अच्छे से और भी गूंदना है। इसी तरीके से बिल्कुल स्मूथ बॉल्स होना चाहिए, इसमें क्रैच बिल्कुल भी नहीं आती है और gulab jamun की जो बॉल्स है वो देखने में बहुत अच्छी लगती है। तो अब हम इसे फ्राई कर लेंगे।
यहाँ पे ऑयल को हमने अच्छे से गर्म कर ली है और फ्लेम को हमने लो और मीडियम के बीच में रखा है। लो और मीडियम के बीच में इसे फ्राई करते जाना है। इस तरीके से पलटते हुए आपको फ्राई करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं बॉल्स जो है ना वो फूल रहा है और फूल के कैसे डबल हो रहा है। बहुत अच्छे से इसकी वजह से इसमें जो अंदर है ना वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगी। इसी तरीके से आपको हर एक साइड पलटते हुए इसे फ्राई कर लेना है। जब तक इसकी कलर डीप गोल्डन ब्राउन नहीं आ जाती तब तक हम इसी तरीके से पलटते हुए फ्राई करते जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं gulab jamun की बॉल्स जो है वो कितनी बढ़िया से फूल रही है। तो इसी तरीके से आपको सेम टिप्स फॉलो करके बनानी है। एक बार बनाइए, आपको इसे बार-बार बनाने का मन करेगा। तो इसी तरीके से आपको अच्छे से फ्राई कर लेना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी कलर गोल्डन आ चुकी है। तो बस इसे अब हम ऑयल में से अच्छे से निकाल लेंगे ताकि इसमें बिल्कुल भी एक्स्ट्रा ऑयल ना रहे। आप एक टिश्यू पेपर में भी रख सकते हैं ताकि जितना भी एक्स्ट्रा ऑयल है वो टिश्यू पेपर एब्सॉर्ब करे। इसी तरीके से फ्राई करके जो gulab jamun की बॉल्स है वो हमें निकाल लेनी है। निकालने के बाद फिर हमें चटनी में ऐड करना है। यहाँ पे जो चटनी है वो हमने निकाली है एक बाउल में, इसे अब हम gulab jamun डाल देंगे। gulab jamun डालने के बाद फिर इसे हमें रेस्ट करने के लिए रखना है कम से कम दो घंटा तक। इसमें जो चटनी है वो gulab jamun पूरी तरीके से एब्सॉर्ब कर लेती है। तो दो घंटे के बाद आप हम देख सकते हैं ये हमारी आज की milk powder से बढ़िया सी gulab jamun बनके रेडी है। अब बस इसे इस diwali में ट्राई करें, सबको ये बहुत पसंद आएगी। और इजी रेसिपी देखने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।